तो हेलो गाइज, असलामौ अलेकूम रह्मतुल्लाही और बारिकातू, तो आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में तहे दिल से स्वागत कर रहा हूं, और फाइनली आपके सामने एक होंडाई की एफेंट आया हूं, जोके 2007 का मोडल है, तो इसमें फॉल्ट क्या आ रहा है, इस्टरिंग ने इसका बहुत हाड घूम रहे, जरा गारी चालू कर देता हूं, गारी चालू हो चुकी है, और इसको इस्टरिंग को बहुत ताकस से घूमाना पड़ रहा है मेरे को, देख पार है, फ्री लीने घूम रहे, ताकस लगाना पड़ता है, और इसका कोड क्या रहे हैं यह देख पार है मेटर में कि एपी एस का लाइट आ रहा है और प्लस एयरबेक का लाइट आ रहा है यह दो मेटर में स्टेडिंग का लाइट आ रहा है इस्टेडिंग जाम चल रहा है इस वज़े से और एयरबेक का लाइट आ क्यूंकि इसके अंदर की क्लॉक्डिंग खराब हो चुकी है क्योंकि होन भी बजा रहा हूं तो होन भी नहीं बज रहा है तो सबसे पहले मैं इसमें स्कैनर लगा रहा हूं और अपने पास यह रही इसकैनर मैं इसको डाइग्नोस कर रहा हूं हुंडाई की है तो अर्टो सेलेक्शन में जा रहा हूं कि वियाई नमबर इसका रीड कर लेता हूं वियाई नमबर आ गया इसका अब ऑक्य कर देता हूं तो हुंडाई कोडिया है या फिर एरोफ है तो यह कोडिया है कोडिया पर क्लिक कर दिया आ गया दोजार तेरा का मोडल हुए हुंडाई कोडिया एस सेंट तो चलो इस पर किलिक करता हूँ मैं बाइगनोसिस में जा रहा हूँ आटो स्केन में जा रहा हूँ कि इसका लाइट क्यों आ रहा है इंजन तो सही है एक्स ट्रेक्सल एबी एस ये भी सही है नो कोड AB यान एरबेग एरबेग में कोड आ रहे दो AC एर कंडिशन में नो कोड EPS मोटर ड्राइवर पावर इस्टेडिंग का देख पा रहे कोड आ रहे दो कोड आ रहे स्मार्ट की यूनिट उसका तो कुछ फॉल्ट है नहीं अपने को उदर जाना नहीं है तो इसको पाउस कर देता हूं मैं तो अब पूरा स्कैन ही हो चुका अब एरबेग में सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि एरबेग में क्या चीज का फॉल्ट आ रहा है त्रावल कोड में जा रहा हूं बैटरी वोल्टेज लो इस्टिरी में दिखा रहा है ड्रैवर एरबेग रेजिस्टन्ट तू हाई फर्स स्टेज फॉल्ट यहीं का दिखा रहा है चाहिए कनेक्शन नहीं हो इससे या फिर एरबेग रिंग खराब हो गया हो इसके वएसे तूट गया हो इसका सिगनल यह वाले एरबेग का सिगनल नहीं दिखा रहा है कंपूटर में नहीं दिखा रहा है कंपूटर में इसके वएसे वह लाइट आ रही है तो सबसे पहले मैं कि एयर बेग रिंग तो चेंज नहीं करूंगा सबसे फिले बैग जाता हूं आपको ये कोड एक बार नोट कर लिजे क्या कोड आ रहा हुआ कि भी वन कि थ्री फोर सिक्स ये कोड आ रहा है इसमें कि एयर बैग में अब चाहते हैं बैग कि एक पीएस में जा रहा हूं कि पावर इस्टेडिंग में कि पावर इस्टेडिंग में क्या कोड दिखा रहा है कि फर्स्ट वल आप्शन किलिक कर रहा हूं कि ट्रबल कोड में जा रहा हूं तो देख पार हैं इस यू थर्मल प्रोटेक्शन मोटर क्रेंट ओवरफ्लो दोनु एक्टिव हैं दोनु का कोड क्या आ रहा हैं है Almost 474いい tea होदी थे ट्री के विशेंट इसक प्रॉबर्र में भी प्रॉबलम होता है तो भी लाेट आती है और मोडूल नीचे जो मोडर से कनेक्शन है मोरट को जो कनेक्शनर देता है मोडूल О can't you अब भी प्रॉबलम होने से यह प्रॉबलम आता है तो चलो इसको साइड करते हैं कि इसको खुलने के लिए सबसे पहले मेरे को यह वाला खुलना पड़ेगा यह खुलने से पहले यह खुलना पड़ेगा इसके बाद एक इसकुरू यहां है एक दो दस्तमबर यह है कि बाद इधर आजाई एक इसकुरू यह है और यह वाला खोलना पड़ेगा तो चलो इसको मैं सब खोलता हूं तो फाइनली इसको मैं सब खोल गया हूं इससे पहले मैं इसका डैजबोड खोला हूं यहीं से मॉडल का तो आप चेक करना चाहते हैं डैजबोड कैसे खुलता है क्या खुलता है क्या तो देख सकते हैं वो वीडियो में जाकर क्या तो इधर दो सोकीट रहेगी उन्हों सोकी निकल चुका सोकेट तो सबसे पहले जो है ना अब उन इसका सप्लाई चेक करते हैं में जो सप्लाई आता है ना इसको में सप्लाई ये वायर में रहती है जोके 12 वोल्ट करेंड आता है इसको ये वाली सोकेट में तो इसको खोलते हैं तो इसको खोल दिया मैं कोलने के बाद अब इसको मैं टेस्टर से चेक करता हूं यह रही अपनगा टेस्टर इसको बॉडी ग्राउन में लगाता हूं मैं ग्राउंड की दर दूँ इसको जहांके कमफरटेबल मिले अपने को चलो इधर दे देता हूं तो सबसे पहले टेश्टर चेक कर लेता हूं चल रहा है क्या नहीं इस च्टर बरोबर बैठा नहीं है यह वाली अर्थिंग में दे देता हूं टेंशन ही दूर हो जाएगा अपना चलो तो देख पार है टेश्टर गुलो कर रहा हूं देख पार है टेश्टर गुलो कर रहा है मैं इदर फेश में लगा रहा हूं तो अब मेरे को जलना क्या है इसके फेस क्रेंट चेक करना है इसका तो देख पार है यहां लगा रहा हूँ कि अरे सामने देखाते हूं आपको देख पार है यहां लगा रहा हूं करनेक कर रहा हूं जैसे तो लाइट ग्लो करने लगता है यह भी पल्टी हो गया देख पा रहा है सप्लाई आ रहा है तो अब फिर अर्थी वा अर्थ वाला भी मैं चेक करूँगा इसमें कि अर्थ आ रहा है क्या नहीं आ रहा है तो यह मैं टेस्टर ऐसा बनाया हूँ कि इसको अर्थ भी चेक कर सकते हैं इससे और इससे फेस भी चेक कर सकते हैं तो इसमें फेस आ रहा है मेरा तो मैं यह क्लिप जो है फेस में लगा देता हूँ उसके बाद इसको अर्थ में लगाता हूँ यह मैं इसमें अर्थ आता है दो ही सप्लाई आता है इसमें एक फेस एक अर्थ तो अर्थ लगा दिया हूँ सोरी फेस लगा दिया हूँ अब इसमें अर्थ लगांगा तो यहां रेड लाइट की लाइट चलेगी मेरा तो देख पा रहे हैं यहीं सप्लाई बरोबर आ रहा है इस में अब दूसरा स्टेप मैं इसको खुलता हूँ यह वाली सोकिट दूसरी जो सोकिट देती है मोटर को सब क्रेंड जो जाता है अब सोकिट निकाल दिया हूँ और यह सोकिट पूट कर देता हूँ अंदर डाल देता हूँ क्योंकि यहां से सप्लाई देंगे तभी यह आउटपुट सप्लाई निकालेगा 12 वोल्ट का कब निकालेगा जब आपने स्टेरिंग घुमाएंगे तभी यहां से सप्लाई आनी चाहिए तो यह अर्थ फिर से मैं बॉड़ी को राउंड कर देता हूँ बॉड़ी में लगा चुका हूँ अब यह जो है तो इसको एक में लगाके रखता हूँ कि कुछ रिस्पॉंस देता है या नहीं देता है करना क्या पड़ेगे हैं सप्ला ही कब आएगी जब अपन एगनिशन चालू करेंगे यह निकारी चालू करेंगे गारी चालो हूँ चुकी अब इस्टेडिंग घुमाऊंगा इसमें तो कुछ नहीं आ रहा है देख पा रहे हैं टेस्टर कुछ नहीं गुलो कर रहे हैं अब फिर दूसरा वाले में उपर वाले में चेक करूंगा में लगा के लगा दिया हूँ लाइट गुलो नहीं कर रहा है मतलब इसका मोटर ये मोडूल का मोडूल में प्रॉबलम है 100% तो चलो मैं मोडूल को खोल देता हूँ पिछे दो एस्कूरू रहे गा तो चलो में मोडूल को खोल था हूँ खोल के 10 नमबर दिया रहेँगा 10 नमबर या 12 नमर रहेगा तो खोलता हूँ खोल्ने के बाद बहाद निकलता हूँ गाड़ी ओफ कर देता हूँ यहां से supply तो जा रहा है में supply लेकिन यह output supply नहीं निकाल रहा है तो module का इधिंग पूरा confirm है कि module का problem है तो module को बहाल लेता हूं मैं तो फाइनली पीछे से कि यह बोलट था मैं खुल चुक हूं इसको अब यह दोने socket निकाल देता हूं दोने तो पहले निकाल चुके थे तो सबसे पहले में सेम नियू वाला वह दूले यह यह लगाता हूं तो टैटू टैटू लगा रखा है यह जब इसको पहले सॉपकेट में लगाता हूं तो दोनों सोकिट लगाता हूं और इसमें में सप्लाई देता हूं और यह सोकिट लगाता हूं जो के सेंसर का है स्टैडिंग इंगल सेंसर का है उसका सोकिट लगाता हूं में तो चलो इसको लगा देता हूं और यह में सोकिट लगाता हूं और यहां पर सप्लाई देखते हैं आता है क्या नहीं सबसे पहले मैं आपको यहां पर सप्लाई चेक करके दिखाऊंगा कि सप्लाई आ रहा है या नहीं आ रहा है मोड़ल में फॉल्ट है या नहीं है वो चीज़े मैं आपको कन्फर्मेशन कर रहा हूं तो मैं बोड़ी ग्राउंट तो इदर लगा चुका हूं इधर और यह ट दिया हुए अब यह रही है तो ignition on कर रहा हुँ में सोरी गारी चालू कर रहा हूं गारी चालू कर दिया अब इस्टेडिंग घुमा रहूं मैं तो देख पा रहे हैं लाइट गुलो कर रहे हैं प्लस का सप्लाई आ रहा है एदि मतलब इसका मोडूल में फॉल्ट था फॉल्ट है इस वज़े से यह वाली वायर में भी आ रहा है इसा चल रहा है तो यह वाली अब जो बंद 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 हो रहा है न गुमाने में तो इस था रहा है इतर अब उसको बंद दो हो रहा है तो उस था यह वाली में के चेक कर रहा हूं दूसरी वाली में लगाना थोड़ कटीन है लेकिन फूल कोशिश कर रहा हूं मैं तो लगा दिया हूं दूसरी वाली में भी तो देख पार है दूसरे वाले में भी यह वह रहा है तो सेम टूसरे वाले में भी और जल रहे हैं घुमा रहा हूं जैसे वो चालू बन चालू बन देख पार है चालू बन चालू बन हो रहा है तो यह चीज़े होनी चाहिए तब भी जाकर के आपका यहां से सप्प्लाई देगा और चलाएगा इसको यह हो क्या रहे हैं अभी जब अफन स्टेरिंग घुमा रहे हैं तो यह स्टेरिंग एंगल सेंसर के जरिए मोडूल को कंट्रोल करता है कि कौन से साइड घुमाना है यहीं से नेगेटिव पोजिटिव करेंट देता है जब इस तरफ घुम जाता है और मोटर घुमाने लगता है बस बाकी कुछ नहीं तो चलो इसको मैं फिट कर देता हूं फिर आगए मैं आपको यह लाइड भी चली जाएगी तो चलो सब देकर देता हूं उसको फेट करने के बाद फिर दिखाता हूं तो फाइनली यहां पर सब्फिट हो चुका अपना तो चलो अपर देखते हैं तो देख पार है इस्टेडिंग भी अपना फिडियो हो गया आप इजली घूमड़ है क्या कि इस जी भूमड़ है और लाइट भी चली गई और दूसरा कोड के आ रहे अपना एअर बैक का रहे हैं तो एअर बैक के लिए मेरे को सबसे पहले एक लॉक एयर बैक खोलने के लिए यहां से एलंकी दिया एलंकी खोलना पड़ेगा तो दोनों एलंकी में खोलता हूं गो फाइनली दूनु सायट का है-लिंकी. mitad.. भूस कर दिया ह indifferent..जुने को लेंग ये एजिली रान निकल जयाएगा. तो ऐर वेक की सउकीट मैं निकाल देता हूँ.. ये वाली.. तो फैनली अपना एरवेक की सोकिट भी निकल चुके है.. ये वह याली के लॉक को फ्र्वासा दब अकर के निकाल देने का हुआ सिधी रखने का, क्योंकि ये कलोक परेंग जो अता है सीधी पोजिशन में बैठाने के लिए आता है तो चलो यह वाला बोल्ट खुलता हूं मैं तो फाइनली मैं इसको यह वाला मशीन से खुलता हूं देख पा रहे हैं यह बोल्ट है खुल गया अब इस चरिंग को बड़ा सजी करके निकाल देने तो चलो इसको बाहर निकालता हूं तो फाइनली इस्टेडिंग भी निकाल दिया अब यह दो इसकुरू रहेगा दो इसकुरू खुलने के बाद यह इसली निकल जाएगा तो माइनस इसक्रूर से मैं इसको कटा के उपर लगा निकल जाएगा तो फाइनली निकल गया अब इसको चाबी निकाल दिया इसको बाहर ले लेगा बदगा प्रून कर दो एक कर दो कर दो भाप टो और क्रू नीचे का छूला नहीं, इस किवज बदेस नी करनेड़ ए तो पहले लें नेकल चुका है इसको ज़री रख देते हैं और यह सीजी पोजिशन में खुला है तो अब अपने को इसका सॉक्ट निकालना है यह सॉक्ट है यह सॉक्ट बर दो सॉक्ट निकल गया लॉक यह किदर एक इदर और एक इदर रहेगा तो यह निकल चुका इसको इदर रख देता हूं अब नीव वाला दिखा देता हूं आपको यह रही न्यू क्लॉक स्ट्रिंग कॉंटेक्ट एसमबली क्लॉक स्प्रिंग तो सबसे पहले देख लेते हैं सेम है या अलग है तो इसको सीधे पोजिशन में खो लेते हैं यह कंपनी से जो लॉक होके आती है तो यह सीधे पोजिशन में लॉक होके आती है तो चलो इसको मैं डाल देता हूं डाल दिया सोकिट लगा देता हूं लग गया यह भी लग गया तो अब इस लोक को निकलना है तो अब निकल देए लॉक गुमना नहीं चाहिए वापस से है तो चलो यह वाला फेटिंग करता हूं मैं तो फाइनली यह भी फिटिंग हो गया अब इसमें स्टेरिंग में डालता हूं तो गाइस, फाइनली इस्टेडिंग भी डाल दिया तो सबसे फेले अभर होन चेक करना चाहते हैं इसको दबाके चेक कर सकते हैं बज रहा है मतलब क्लॉक्रिंग का फॉल्ट था ये चीज़ सॉल्ब हो गया तो चलो अब इसको बॉल्ट को टाइट कर देता हूं मैं और इस मशीन से आसानी से टाइट भी हो जाता है तो चलो अब अपर का एयर बैट लगा देता हूं मैं और देखता हूं लैट जाती है क्या नहीं जाती है तो ये सोफिड भी लगा दिया हमें ये ऐसा आएगा तो पहले ये इसकी लॉक में बैठा नहीं है अब बैठ गया तो देख पार है होन तो बज रहा है अब गाड़ी चालू करता हूं देखता हूं एरवेक की लैट जाती है क्या नहीं अभी तक तो नहीं गया नहीं गया हम लैट भी गाइब हो गई प्रोपर हो गया और इस्टेरिंग गुमा करके आप चेक कर लेना लास्ट टर्न में आ करके बज रहा है और ये लास्ट टर्न में आ करके भी चेक कर लेना आप कि सही है लाइट वेट कुछ नहीं है तो गाइस वीडियो आप यहीं तक इंड करता हूं बापी सब कुछ दिखा दिया मैं और इस केनर में जड़ा एक बड़ा आपको नजर मार देता हूं कि स्केनर में कोड आ रहा है क्या नहीं कि ट्रावल कोड में जा रहा हूं तो आप देख पार है हिस्टिडी में आ गया भी है तो मेरे को स्केनर से इरीज करना पड़ेगा यह कि एगनिशन आफ करने बुल दाए आफ कर दिया इंजिन आफ करने बूल दाए है कि लियर हो गया फिर से एक बार रीट कोड में जाघन हो नौक कड तो अब यह हो गया कि उनसा किस में घय थे पावर इस्टेरिंग में घय था आप पावर इस्टेरिंग का कोड़ खतम हो गया अब इयर बैक में जा रहा हूं कि ट्रावल कोड अब यहां पर भी देख रहे हैं हिस्टेरी हिस्टेरी दोनों को डार है अब तो अब इसको भी रिज कर देता हूं अब इस हो गया फिर से एक बार रिट कोट कर लेता हूं को डार है क्या नहीं आ रहा है बैक जा रहा हूं पूरा किलियर हो सब किलियर हो गया आपको दिखाया भी लाइब में और फिर से एक बार गाड़ी चालू कर देता हूं देख पार है कोई लाइट हो गार है कुछ नहीं सब गयाब हो गया तो गाइस यह वीडियो यहीं तक काफी कर रहा हूं और आप मेरे चैनल में दोस्तों नए हो तो प्लीज लाइक कॉमेंट सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकर यहां पर आपको अच्छे चैनल को अब बाकि और कुछ नहीं जो भी भाई हो इसमें मेरे चैनल को अब सब्सक्राइब करेंगे ना तो यहां पर अच्छे खासे आपको नौलेज मिलता ही रहेगा क्योंकि डेली कुछ नो कुछ तो सीखने को मिलेगा अगर आप मेरे चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो कुछ ना कुछ सीखने को मिलता ही रहेगा क्यूंकि मैं डेली अपडेट करता हम वेडियो और कॉमेंट जरूर करना गाई साफ लोग कोमेंट नहीं करते हो कहीं कोई सवाल हो तोसे कमेंट जरूर करें कमेंट करके जरूर पूछा हैं तो चलो फिर इस वीडियो में यहीं तक काफी जब तक के लिए बाई बाई टेक कियर अल्ला हफीज नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं फिर